दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में अब आमीनों की मनमानी होगी खत्म, एटीएस मशीन से होगी जमीन की मापी। जी हाँ, राज्य में अब आमीन की मापी इलेक्ट्रॉनिक टोटल मशीन के माध्यम से होगी। राजस्व व भूमि सुधार विभाग ने इसके लिए 711 एटीएस मशीन की खरीद का ऑर्डर दे दिया है। खरीद के बाद हर जमीन की मापी इसी मशीन के माध्यम से होगी। इससे किसी भी जमीन की मापी में त्रुटि नहीं रहेगी। साथ ही मनमानी से गलत मापी का झगड़ा लगाने के आमीनों की प्रवृत्ति पर भी रोक लगेगी। आपको बता दें कि मशीन खरीद करने का अधिकार जिलों को दिया गया है। हर जिले के लिए राशि निर्धारित कर दी गई है। जिले में इसकी खरीद जैम पोर्टल के जरिए होगी। हर एक मशीन के लिए छह लाख रुपए यानी कुल बयालीस करोड़ छियासठ लाख रुपए दिए गए हैं। बड़ी खबर, अटल जयंती का तोहफा, 25 दिसंबर से गंगा नदी पर बिहार का तीसरा मुंगेर रेल सड़क पुल हो जाएगा चालू। जी हाँ, मुंगेर रेल सड़क पुल के अप्रोच पथ के उद्घाटन की तिथि 25 दिसंबर के नजदीक आते ही काम में तेजी आ गई है। खगड़िया की ओर पुल से अप्रोच रोड का कनेक्टिंग का काम पूरा हो चुका है। बुधवार को मुंगेर में पुल का अप्रोच पथ से कनेक्ट करने के लिए पहला गार्डर चढ़ाया गया। दूसरा गार्डर गुरुवार की सुबह तक चढ़कर पुल से अप्रोच पथ को कनेक्ट कर दिया गया है। बुधवार को डीएम नवीन ने अप्रोच पथ के चल रहे काम के साथ उद्घाटन को लेकर कार्यक्रम स्थल का जायजा लिया। डीएम ने मुख्यमंत्री के आगमन को लेकर हेलीपैड स्थल का भी निरीक्षण किया। मुख्यमंत्री आगमन से पहले अप्रोच पथ का निरीक्षण भी करेंगे। आपको बता दें कि लगभग चौदह दशमलव इक्यावन किलोमीटर लंबे इस डबल लेन पुल का निर्माण एनएचआई द्वारा किया जा रहा है। इसके लिए मुंगेर वासियों को 18 साल का इंतजार करना पड़ा। 25 दिसंबर को केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी एवं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अप्रोच पथ का उद्घाटन करेंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में मखाना और लीची के फूड पार्कों का बनेगा नेटवर्क, पटना में खुलेगा क्षेत्रीय कार्यालय। जी हां, भारत सरकार बिहार में मिनी फूड पार्कों का नेटवर्क स्थापित करने की तैयारी कर रही है। केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय ने इसके लिए सघन सर्वेक्षण के निर्देश दिए हैं। इसके तहत मखाना, लीची और केला पर आधारित उत्पादों के मिनी फूड पार्कों का नेटवर्क बनाया जाएगा। इसके अलावा आलू और मक्का से आधुनिक तकनीक के जरिए नए नए खाद्य उत्पाद तैयार करने वाले उद्योग की श्रृंखला की संभावना भी केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय तलाशेगा। बिहार में पैदा होने वाले खाद्य उत्पादों को राज्य के भीतर लंबे समय तक संरक्षित रखने के लिए कोल्ड चेन नेटवर्क मसलन कोल्ड स्टोरेज, फ्रोजन सेंटर या फ्रीज वैन का नेटवर्क स्थापित करने के भी इसके तहत शामिल है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में सोमवार से बढ़ेगा ठंड का कहर, अलर्ट हुआ जारी। जी हाँ, बिहार में मौसम विभाग ने अगले दो दिनों के बाद अधिक ठंड का अनुमान लगाया है। मौसम विभाग ने अलर्ट जारी करते हुए 27 दिसंबर से 30 दिसंबर तक शीतलहर के प्रकोप का अनुमान लगाया है। पश्चिमी विक्षोभ के कारण मौसम में बदलाव होगा, जिसके कारण किसानों को विशेष सतर्क किया गया है। उत्तर भारत के पर्वतीय और मैदानी इलाकों में बारिश और बर्फबारी के आसार है, जिसके कारण बिहार में ठंड बढ़ेगी। दो दिन बाद पछुआ हवा और तेज गति से चलेगी। फ़िलहाल बिहार में और ठंड बढ़ेगी, तेज़ी से तापमान में गिरावट देखने को मिलेगा। अगली बड़ी खबर, मैट्रिक का मॉडल प्रश्न पत्र हुआ जारी, कुल प्रश्नों में से आधे का ही देना होगा जवाब। जी हाँ, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने बुधवार को मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2022 के लिए मॉडल पेपर के साथ साथ मॉडल प्रश्न पत्र भी जारी कर दिया। इससे पहले बोर्ड ने इंटर के भी सभी विषयों का मॉडल प्रश्न पत्र वेबसाइट पर जारी कर दिया था। आप मैट्रिक के सभी विषयों का मॉडल प्रश्न पत्र व मॉडल सेट स्टूडेंट डाउनलोड कर सकते हैं। मॉडल पेपर से साफ हो गया है कि इस बार भी प्रश्नों की संख्या विकल्प के तौर पर और बढ़ा हुआ है। 2022 की वार्षिक परीक्षा में सभी खंडों में दोगुने प्रश्न पूछे जाएँगे, लेकिन स्टूडेंट को उसमें से आधे का ही जवाब देना है। वार्षिक परीक्षा में वस्तुनिष्ठ, लघु और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में से विकल्पों की संख्या को दोगुना कर दिया गया है। बड़ी खबर, बिहार में पटना की हवा जहरीली, यहाँ से भी ज्यादा राज्य के 10 शहरों में प्रदूषण। जी हाँ, पटना की हवा फिर जहरीली हो गई है, लेकिन यहाँ से भी बुरा हाल राज्य के अन्य 10 शहरों का है। पटना का एक्यूआई लेवल 311 रहा। पटना से ज्यादा एक्यूआई लेवल आरा, दरभंगा, छपरा, बिहार शरीफ, सिवान, सासाराम, मुजफ्फरपुर, भागलपुर, कटिहार और पूर्णिया का रहा। आरा तो देश भर में टॉप पर रहा, जहां एक्यूआई लेवल 414 था। पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के मानक के हिसाब से यह गंभीर स्थिति है। दिल्ली का एक्यूआई लेवल आरा से कम 407 रहा। बिहार के इन जिलों में चलने वाली हवा में पीएम 2.5 और पीएम 10 की मात्रा मानक से चार गुना अधिक आंकी गई है। बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद के वैज्ञानिक के मुताबिक तापमान घटने के कारण हवा में नमी के साथ साथ कोहरे और धुंध की वजह से एक्यूआई लेवल में वृद्धि हुई है। बड़ी खबर, मैट्रिक व इंटर परीक्षार्थियों के लिए चलेगा क्रैश कोर्स, 27 दिसंबर को होगा उद्घाटन। कोरोना के कारण लर्निंग लास्ट की समस्या होगी दूर। जी हाँ, गोपालगंज जिला प्रशासन द्वारा मैट्रिक व इंटर परीक्षार्थियों की सहूलियत के लिए शिक्षा विभाग द्वारा क्रैश कोर्स चलाया जाएगा। इसको लेकर शिक्षा विभाग ने सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है। क्रैश कोर्स संचालन से वैसे छात्र छात्राओं का सिलेबस पूरा करने, रिवाइज कराने और कोरोना के कारण रनिंग लास्ट की समस्या को दूर करने के लिए जिला प्रशासन द्वारा किए गए पहल से परीक्षार्थियों लाभान्वित होंगे। डीएम डॉक्टर नवल किशोर चौधरी के निर्देश पर जिला शिक्षा पदाधिकारी राजकुमार शर्मा ने मैट्रिक व इंटर के परीक्षार्थियों के लिए क्रैश कोर्स का संचालन करने का निर्णय लिया है। इसमें मैट्रिक व इंटर परीक्षा 2022 से संबंधित सरकारी स्कूलों में अध्ययन करने वाले छात्र व छात्राएं शामिल होकर लाभ उठा सकते हैं। अगली बड़ी खबर, मौर्य लोक कॉम्प्लेक्स में पंद्रह रुपए में मिलने लगी है भोजन की थाली। जी हाँ, पटना में अब मौर्य लोक कॉम्प्लेक्स में पंद्रह रुपए में भोजन की थाली मिलने लगी है। महापौर सीता साहू ने गुरुवार को सुविधा का शुभारंभ करते हुए कहा कि गरीबों, छात्रों, दैनिक मजदूरों, सफाई कर्मचारियों, रिक्शा और ठेला चालकों को सस्ते दर पर पौष्टिक भोजन मिलने लगा है। यह केंद्र कोतवाली थाना के सामने वाले गेट के पास पासपोर्ट कार्यालय के पहले स्थित है। पटना नगर निगम ने भामाशाह फाउंडेशन के साथ मिलकर गाय घाट स्थित रेन बसेरे से इसकी शुरुआत की थी। गांधी मैदान के उत्तर पूर्व स्थित कारगिल चौक, पीएमसीएच एवं पटना जंक्शन गोलंबर के पास पंद्रह रुपये में भोजन उपलब्ध कराया जा रहा है। प्रतिदिन लगभग दस हजार लोग इन केंद्रों पर भोजन कर रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पटना नगर निगम राजधानी के बीस इलाकों में इस योजना के तहत सस्ते दर पर भोजन उपलब्ध कराएगा। राजेंद्र नगर टर्मिनल बस स्टैंड के साथ साथ शहर के कई प्रमुख हिस्सों में केंद्र खोलने की तैयारी है। अगली बड़ी खबर, फरवरी तक रोजाना नहीं चलेगी बिहार दिल्ली की ये बड़ी दो ट्रेनें, जाने किस रूट पर घटाई गई फेरे। जी हाँ, ठंड और कोहरे की मार बिहार से चलने वाली कुछ ट्रेनों पर भी पड़ी है। भागलपुर से चलने वाली विक्रमशिला एक्सप्रेस और गरीब रथ का परिचालन बुधवार को रद्द किया गया। वहीं आगामी 28 फरवरी तक इन दोनों ट्रेनों का परिचालन सप्ताह में कुछ बाधित रहेगा। कोहरे की संभावित समस्या को देखते हुए रेलवे ने यह फैसला पहले ही कर लिया था। आपको बता दें कि train number zero two three six seven Bhagalpur Anand Vihar express मंगलवार और गुरुवार को नहीं चलेगी। वहीं train number zero two three six eight Anand Vihar Bhagalpur express बुधवार और शुक्रवार को नहीं चलेगी। Train number zero double four double one Bhagalpur Anand Vihar Garib Rath express गुरुवार को नहीं चलेगी। वहीं train number zero double four one two Anand Vihar Bhagalpur Garib Rath express बुधवार को नहीं चलेगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में सरकारी नौकरी की बहार, अगले साल सत्रह हजार से अधिक पदों पर होगी नियुक्ति। जी हाँ, बिहार में सरकारी नौकरी करने की इच्छा रखने वाले अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी है। दरअसल नए साल में बिहार के अलग अलग विभागों में बम्पर वैकेंसी निकलने वाली है। ऐसे में आने वाले साल 2022 में सरकार नौकरियों की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों को राज्य सरकार बड़ा तोहफा देगी। बिहार कर्मचारी चयन आयोग और बिहार तकनीकी सेवा आयोग द्वारा सत्रह हजार से अधिक पदों पर नियुक्ति होगी।
इनमें से 7,300 पद ऐसे हैं जिनकी परीक्षा या काउंसलिंग हो चुकी है, लेकिन किसी वजह से अब तक रिजल्ट नहीं निकला है। साथ ही इसके अलावा करीब इक्यावन सौ पदों के लिए विज्ञापन भी निकल चुके हैं। हालांकि इसके लिए अभी परीक्षा या काउंसलिंग नहीं ली गई है, जबकि करीब 5000 पदों के लिए नए साल में विज्ञापन निकाला जाएगा। अभी विज्ञापन का इंतजार किया जा रहा है। अगली बड़ी खबर, ब्राह्मणों और पंडितों को अब मांझी देंगे भोज, 27 को पटना आवास पर आने का दिया न्योता। जी हाँ, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी अपने बयानों से विवाद के लिए जाने जाते हैं। ताजा विवाद उनके ब्राह्मणों और पंडितों को लेकर दिए गए बयान पर हो रहा है। इसी बीच मांझी ने अपने पटना स्थित सरकारी आवास पर 27 दिसंबर को भोज देने का ऐलान कर दिया है। मांझी ने कहा है कि वैसे ब्राह्मण और पंडित जिन्होंने मांस मंदिरे का सेवन नहीं किया हो, साथ ही चोरी और डकैती नहीं किया हो, वो 27 दिसंबर को साढ़े बारह बजे मेरे आवास पर आयोजित भोज में शामिल हो सकते हैं। दलित आवासियों के साथ ब्राह्मण पंडित इस भोज में शामिल होकर सामाजिक एकता का परिचय दे। बड़ी खबर तीन से सेमेस्टर वन व थ्री की छात्राएं भरेगी परीक्षा का फॉर्म। जी हाँ, पटना वीमेंस कॉलेज में अगले साल जनवरी और फरवरी में सेमेस्टर वन और सेमेस्टर थ्री की छात्राओं की परीक्षाएं होने वाली है। ऐसे में एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप और एग्जाम फीस के लिए नोटिस जारी कर दिया गया है। नोटिस के अनुसार 3 जनवरी से लेकर 12 जनवरी तक छात्राएं अपना ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म भरने के साथ ही एग्जाम फीस भरेगी। वहीं पचास रुपया फाइन के साथ 13 जनवरी से लेकर 15 जनवरी तक छात्राएं फॉर्म भर सकती है। अगली बड़ी खबर, आमिर सुबहानी को मुख्य सचिव बनाने की तैयारी शुरू, कई विभागों के अतिरिक्त प्रभार से मुक्त हुए, अगले सात दिनों में जारी हो सकता है आदेश। जी हाँ, बिहार के विकास आयुक्त का जिम्मा संभाल रहे आईएएस अधिकारी आमिर सुबहानी को सूबे का नया मुख्य सचिव बनाने की तैयारी शुरू कर दी गई है। राज्य सरकार ने उन्हें तीन पदों के अतिरिक्त प्रभार से मुक्त कर दिया है। हालांकि अभी भी सुबहानी विकास आयुक्त के साथ दूसरे अहम पदों की जिम्मेवारी संभालेंगे। सरकारी सूत्रों से मिली खबर के मुताबिक एक सप्ताह के भीतर आमिर सुबहानी को बिहार का नया मुख्य सचिव बनाने की अधिसूचना जारी हो जाएगी। खबर, बिहार में नए साल पर नहीं छलक पाएंगे जाम, पुलिस ने बनाया स्पेशल प्लान, हुड़दंगियों पर भी होगी कार्रवाई। जी हाँ, बिहार में नए साल के जश्न पर पुलिस का कड़ा पहरा होगा। शराबियों व धंधेबाजों की धरपकड़ के लिए पुलिस ठिकानों पर ताबड़तोड़ छापेमारी करेगी। छापेमारी का यह अभियान 27 दिसंबर से 1 जनवरी की रात तक चलेगा। इसके तहत hotel, club, guest house, lodge व अपार्टमेंट और पार्कों सहित अन्य जगहों पर पुलिस सघन तलाशी करेगी। चौक चौराहों पर भी रोको टोको अभियान चलाकर पुलिस वाहनों व उससे सवार लोगों की जांच करेगी। ब्रेथ एनालाइजर के साथ पियक्कड़ों की जांच होगी। इसके लिए एसएसपी उपेंद्र शर्मा की ओर से सभी थानों को अतिरिक्त बल मुहैया कराया जाएगा।
और अंत की बड़ी खबर, एसएससी सीजीएल 2021 का नोटिफिकेशन हुआ जारी, करे आवेदन। जी हाँ, कर्मचारी चयन आयोग ने गुरुवार को कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल 2021 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। अभ्यर्थी एसएससी के आधिकारिक वेबसाइट ssc.nic.in पर जाकर इसका नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया भी शुरू हो गई है। जारी नोटिफिकेशन के अनुसार 23 जनवरी तक सीजीएल 2021 के लिए आवेदन लिए जाएंगे। एसएससी सीजीएल 2021 टीयर वन एग्जाम का आयोजन अप्रैल 2022 में होगा। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में एटीएस मशीन लगने से ग्रामीणों को फायदा होगा या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।